दोस्तों आप सोच रहे होंगे वीडियो के स्टार्टिंग में मैं ये क्या कर रहा हूँ। एक्चुअली दोस्तों मैं यूज कर रहा था यहाँ पर फिल्मोरा 10 का लेटेस्ट फीचर motion tracking. तो दोस्तों नई फिल्मोरा का नया फीचर है motion tracking, जिसको यूज करके हम किसी भी ऑब्जेक्ट को अपने मोशन के हिसाब से ट्रैक कर सकते हैं, जैसा कि आपने वीडियो के स्टार्टिंग में देखा। इसके अलावा और भी कई एग्जांपल्स के थ्रू मैं आपको समझाऊंगा motion tracking कैसे हम यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों this is Amit from your favourite YouTube channel brain tech. चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं इस वीडियो को, लेट्स गेट स्टार्टेड।
तो दोस्तों आज मैं लेकर आया हूं आप सभी के लिए फिल्मोरा 10 का एक और latest feature that's called motion tracking. तो दोस्तों motion tracking फिल्मोरा 10 का एक और लेटेस्ट फीचर है जिसको यूज़ करके हम किसी भी मोशन करते हुए ऑब्जेक्ट पर कोई दूसरा ऑब्जेक्ट लगा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं कैसे ये फीचर वर्क करता है। तो इसके लिए दोस्तों आप सबसे पहले फिल्मोरा 10 को ओपन कर लीजिए। फिल्मोरा 10 दोस्तों यदि आपके पास नहीं है तो मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाकर वहां से डाउनलोड कर लीजिए और सारे इंस्ट्रक्शन फॉलो करके आप फिल्मोरा 10 को डाउनलोड कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों यदि आपको फिल्मोरा 10 चलाना नहीं आता है तो इसके लिए भी मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप जाकर वीडियो को देख लीजिए, जहां पर मैंने आपको कंप्लीट ट्यूटोरियल दिया है और आप उस वीडियो को देखकर आसानी से फिल्मोरा 10 चलाना सीख जाएंगे। एक बिगिनर के लिए भी मेरा वीडियो एकदम सिंपल है, जिसको देखकर आप आसानी से फिल्मोरा 10 चलाना सीख सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम सीखेंगे motion tracking. इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आप फिल्मोरा को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर इंपोर्ट पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको अपना वो वीडियो यहाँ पर इंपोर्ट करना है जिस पर आप ट्रैकिंग लगाएंगे। तो दोस्तों इसके लिए मैं अपना खुद का एक वीडियो यूज़ करूंगा। सबसे पहले वीडियो इंपोर्ट करने के बाद दोस्तों हम इसे ड्रैग कर लेंगे अपने टाइमलाइन के अंदर। वीडियो यहाँ पर ड्रैग करने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको अपने वीडियो के उस पोजीशन पर जाना है जहाँ से आपको ट्रैकिंग स्टार्ट करनी है। जैसे मैं अपने हैंड के ऊपर ट्रैकिंग लगाऊंगा, हैंड मेरा मूव हो रहा है, अभी आप देख सकते हो इस तरह से मेरा जो हैंड है वो मूव हो रहा है और इसके ऊपर दोस्तों मैं ट्रैकिंग लगाऊंगा। तो मैं यहाँ पर अपने हैंड की उस पोजीशन पर अपने टाइमलाइन को रोक दूंगा जहाँ से मुझे मोशन स्टार्ट करना है, यानी कि इस पोजीशन पे। इसके बाद दोस्तों motion tracking यूज़ करने के लिए आप जैसे अपनी वीडियो पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ ऑप्शन दिखाई देगा motion tracking का। इसके अलावा यदि आप अपनी वीडियो पर डबल क्लिक करते हो तब भी आपको motion tracking का फीचर यहाँ पर देखने को मिलेगा। आप इस पर चेक लगाकर इसे यहाँ से यूज़ कर सकते हो। अब दोस्तों जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो आपका motion tracking फीचर यहाँ से एक्टिवेट हो जाता है। एक्टिवेट होती है आप अपनी स्क्रीन पर देखोगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक बॉक्स दिखाई देगा। इस बॉक्स को आपको ड्रैग करना है अपने उस एरिया के ऊपर जिस एरिया को आपको मूव कराना है। तो आप अपने ट्रैकिंग के बॉक्स को थोड़ा छोटा कर लीजिए और उस हिसाब से मैनेज कर लीजिए जहां से आपको इसे स्टार्ट करना है। बॉक्स को छोटा करने के बाद आप इसे सेट कर लीजिए अपने हिसाब से। सेट करने के बाद दोस्तों अभी आपको क्या करना है, स्टार्ट ट्रैकिंग पर क्लिक करना है।
तो दोस्तों यहाँ पर मैंने ट्रैकिंग कंप्लीट कर ली है। अभी मैं यहाँ पर अपने ट्रैकिंग की पोजीशन पर कोई ऑब्जेक्ट लगाऊंगा। आप डायरेक्टली फिल्मोरा के अंदर से कोई भी टेक्स्ट या फिर एलिमेंट लेकर भी लगा सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल मैं यहाँ पर एक इमोजी लगा रहा हूँ जो कि मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी है। इंपोर्ट फ्रॉम कंप्यूटर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से मैं ये वाला इमोजी यूज़ कर रहा हूँ। डबल क्लिक करके मैं इसे यहाँ पर इंपोर्ट कर लूँगा। इंपोर्ट करते ही दोस्तों ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा और ये एक्टिवेट भी हो चुका है। अभी आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है, इसका साइज़ वगैरह मैनेज करना है अपने हिसाब से और इससे अपने हैंड के ऊपर, यानी जहाँ भी आपको मोशन कराना स्टार्ट करना है अपनी वीडियो में, वहाँ पर जाकर रख देना है। उसके बाद आप ओके कर देंगे। ओके करने के बाद दोस्तों अभी मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो कितनी आसानी से मैंने एकदम सही तरीके से यहाँ पर motion tracking का यूज़ किया है। अब दोस्तों motion tracking को हम एक और एग्जांपल के थ्रू समझेंगे। तो यहाँ पर मैं एक और वीडियो इंपोर्ट कर लेता हूँ। वीडियो को ड्रैग कर लेंगे टाइमलाइन पर। उसके बाद दोस्तों आपको अपने वीडियो पर वही डबल क्लिक करना है, motion tracking एक्टिवेट करना है। उसके बाद इस बॉक्स को ले जाना है और अपने वीडियो के, अपने ऑब्जेक्ट के उस एरिया पर जाकर फोकस करना है जहां पर हम मोशन को एक्टिवेट करेंगे। तो मैं यहां पर इस प्लेन के पीछे की साइड मोशन ट्रैक एक्टिवेट कर देता हूं यहां से। उसके बाद दोस्तों आप स्टार्ट ट्रैकिंग कर देंगे। अब दोस्तों हम यहाँ पर अपना ऑब्जेक्ट लगाएंगे। तो मैं यहाँ पर फ़िलहाल यूज़ करूँगा फिल्मोरा के अंदर से कोई टेक्स्ट। तो इसके लिए मैं यहाँ पर अपना टेक्स्ट इंपोर्ट कर लूँगा कुछ इस तरह से। उसके बाद मैं टेक्स्ट पर डबल क्लिक कर रहा हूँ, एडवांस में जा रहा हूँ। एडवांस में जाने के बाद दोस्तों मैं यहाँ पर एक शेप ड्रॉ कर दे रहा हूँ। मैंने यहाँ पर एक शेप क्रिएट कर लिया है। इस शेप के अंदर मैं डबल क्लिक करके टाइप कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों मैं इस ऑब्जेक्ट को यहाँ पर यूज़ करूँगा अपने प्लेन के साथ। तो मैं इसे यहाँ पर रख देता हूँ। उसके बाद ये वाला जो टेक्स्ट है इसे डिलीट कर देते हैं और इसे हम यहाँ रख देंगे और ओके कर लेंगे। ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मेरा टेक्स्ट आ चुका है। अभी मैं इस टेक्स्ट का साइज़ वगैरह मैनेज कर लेता हूँ, थोड़ा सा यहाँ तक रखना है मुझे। उसके बाद इसको छोटा करेंगे और अपनी पोजीशन पे रख देंगे जहाँ से ट्रैकिंग आपको एक्टिवेट करनी है। अब दोस्तों अपने टेक्स्ट को मोशन की जगह लगाने के लिए आप वीडियो पर डबल क्लिक करोगे, यहाँ पर जाओगे और उसके बाद डिफ़ॉल्ट टाइटल को सिलेक्ट कर लोगे। इससे दोस्तों मोशन में एक्टिवेट हो जाएगा। अभी आप ओके करके वीडियो को प्ले करके देख लीजिए। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर दोनों वीडियोस में motion tracking यूज़ करके दिखाया। दो एग्जांपल्स हमने देखे, दोनों के थ्रू हमने समझा कैसे motion tracking वर्क करता है।
आई होप दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कैसे हम motion tracking का यूज़ करके अपनी किसी भी ऑब्जेक्ट की जगह पर कोई दूसरा ऑब्जेक्ट लगा सकते हैं जो कि हमारे मोशन के हिसाब से मूव करता है। तो दोस्तों जैसे प्रैंक वीडियोस में आपने देखा होगा कभी-कभी हमें किसी का चेहरा छिपाना पड़ जाता है, वहाँ आप इसका यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा आप कोई एनिमेशन दिखाना चाहते हो जिसमें आप अपनी तरफ से कोई ऑब्जेक्ट लगाना चाहते हो तो वहाँ भी आप इसका यूज़ कर सकते हो। अब दोस्तों आपके ऊपर डिपेंड है आपको कैसे अपनी वीडियोज़ में इस फीचर का यूज़ करना है। आई होप दोस्तों आप सभी के समझ में आ गया होगा कि motion tracking क्या है और इसे हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। यदि दोस्तों आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर कर देना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।
तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कितनी आसानी से हम motion tracking का यूज करके किसी भी ऑब्जेक्ट को ट्रैक कर सकते हैं अपने वीडियो के मूवमेंट के हिसाब से। तो दोस्तों यदि आपको फिल्मोरा 10 का लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा और भी मैंने बहुत सारे वीडियोस फिल्मोरा पर बना रखे हैं, आप उनको भी जाकर देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, हम मिलेंगे फिर से ऐसे एक फ्रेश और एक नए वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.